दिन तीस्वां मंगल भवन मंगल हारी श्री राम मुलख प्रभुजे जग सुख कारी भई प्रातह साध फिर आया आये नाथ कोशीष जुकाया कहा स्वामी तब साधू ताही अंतर मुखी जब मन हो जाही वह अनूपम अवस्था भाई विशर सुधी तन की तब जाही विशरे देह की सुध तब अंतर मुखी हो मन इसी अवस्था को साध जी चाहते योगी जन इस अवस्था को जो ग्रहवे प्रत्याहारी वही कहावे प्रत्याहार बिना नहीं योग लेवें समझ यह मुमुक्षू लोग साधू ने निज जिग्यास जताई हे स्वामी मममन यहाँ आई कितना काल करके अभ्यास जन बने प्रत्याहारी खास और बतलावें यह भी भेव कितना नित्या करे हे देव सुन जिग्यास तब उसकी नाथ कहा बतलावें सब एक साथ प्रत्म पूछी जो तुमने बात कितना समय लगेगा तात मैं बताऊं रहस्य यहाँ खोल ब्रांती सकल मिट जाए अडोल मन तेरे की ब्रांती जो मिटे सकल इक साथ हो जिग्यासा पूर्ण तब लगे ज्यान भी हाथ प्रत्म कारण इस मेलो जान गुरु की कृपा को पहचान सदगुरु कृपाज सजन पै होए शीग्र प्रापत करेगा सोए श्रद्धा दूसर कारण भाई इका ग्रमन उससे हो जाई वेराज्याती जाकारण जान माया लिप्त ना हो इनसान पूर्व के संस्कार भी जान उनका महत्व कथा महान योग साधन जोकी ना पूर्व भल मिलेगा अवश्य अपूर्व योग भ्रष्ट जीव जो भाई अवश्य आकर करे कमाई संगती भी है कारण एक त्यागे जनकु संग प्रत्तेक कारण सारे होएं जब योग करे इनसान प्रत्यहारी तब भै यहां है मेरा ग्यान काल की गण ना तो ना भाई कारण की ही है प्रभुताई प्रशन अन्य जो कीन उस काल नित अभ्यास हो कितना काल उस में यह तुम समझो बात अपनी सुविधा मुख्य ही तात ग्रिहस्थी को जब वेला होए उसी काल कर सकत है सोए तुम साधू मैं तुझे बतलाऊं कब करो मैं यही कथपाऊं साधू करे अभ्यास निरंतर दिन मैं चार बार बिन अंतर प्रात करे दो घड़ी अभ्यास साएं भी दो घड़ी अभ्यास दो घड़ी का मध्यान लगावे मध्यरात भी तिमि कर पावे आठ घड़ी इस रीत से करे निरंतर साध प्रत्याहारी तब बने मिले सिद्धी निरबाध कहा साध हे सद गुरु प्यारे कि मिवरणू उपकार तिहारे मुझे को योग मार्ग दिखाया साध जीवन का मग बताया मुझे पर किरपा करनी नाथ चल शेक्षा पर बनू सनाथ प्रत्याहार के आगे नाथ क्या होत है योग का पात कर किरपाव है भी बतलाएं मम जिग्यासा शांत कराएं सुन स्वामी जी उसकी बात कहन लगे है मम प्रियतात जभी सिद्ध ना हो प्रत्याहार आगे योग करना दुश्वार करते रहो इसका अभ्यास काल उचित दें शिक्षा खास प्राणायाम जो मैं बताया प्रत्याहार है तू समझाया प्राणायाम अन्य भी भाई जिन की क्रिया रिश्यन बताई प्राणायाम का विज्ञान जो उसका बहु विस्तार शास्त्रों में जो है लिखा उस पर करें विचार श्रवन करी जब नाथ की बात साध बोला हे भक्त त्रात कर कृपा मुझे दी जो ग्यान जिसका की ना आप बखान कहा नाथ हे साध सुजान वेला है अब बहुत विहान साध वेला जब चली आओ आगे बात तभी सुन पाओ कथ इतना स्वामी उठ पाए निज कक्ष में तभी सिधाए साएं का जब वेला आया सद गुरु चर्णी साध भी आया और बैठ उस वचन उचारा नाथ आप की दया अपारा गुढ भेद जो आप बताए कभी ना पहले थे सुन पाए ज्यान गुढ जो योग का दिना दिना नाथ सद गुरु के उपदेश से भया हूं मैं कृतार्थ प्राणों का विज्ञान सब उसका हो विस्तार शर्ण पड़े अलपग्यका करो नाथ उद्धार कहा नाथ हे साध सुज्यान प्राणायाम का दूमे ज्यान रेचक पूरक कुम्भक जान प्राणायाम के भेद पहचान कुम्भक के भी भेद दो साध कथे दोनों के लाभ अगाध सहित कुम्भक एक कथ पाया केवल कुम्भक दूज कहाया जब प्राण को खींच दिखाएं उसको पूरक हम कथ पायें बाहिर छोड़े जब जन श्वास रेचक क्रिया वह हो खास भेद तीसरा कुम्भक भाई उसको भी सुन लो मन लाई रोके निज जब सांस इनसान कुम्भक उसका होत अभिधान रेचक पूरक सहित जब श्वास रोक दिखाएं सहित कुम्भक होत वह है शास्त्र कि मी लिख पाएं केवल कुम्भक जान लो रेचक पूरक रहित वर्णन उसका फिर करें सुनिये प्रथम सहित सहित कुम्भक के सुन लो भेद प्रथम कहा है सूरज भेद दूजा उज्जाई ही लो जान तीजासित कारी पहचान चोथा शीतली आया मीत पंचम भस्त्र का कर प्रतीत ब्रामरी चटा है मम भाई मुर्चा सत्वां भेद कहाई अश्टम प्लाविनी प्रानायाम आठों भेदों के ये नाम अठों कुम्बक में कथ पाए शास्त्रों में जो नाम है आए इन नामों को करके याद सीखने मुझसे उसके बाद योगी जन का यह आविश्कार करे जगत का बहु उपकार शेक्षा प्रानायाम की जगत वंद्य है मीत श्रद्धा पूर्वक जो करे वल हो आशातीत स्वामी जी का सुन उपदेश बोला साध हे गुरु महेश किस मुख से मैं गुण तवगाऊं ग्यान गुढ तुमसे सुन पाऊं शरण योग की मैं चल आया सहाभ्यास ग्यान को पाया अन्यत्र मिले नाया सुयोग कथने कर सभी ब्रह्मते लोग आपकी आज्या को सिरधार करूं साधन मैं सब प्रकार आठों कुम्बक जो बतलाए स्मरण नाम उनके हो पाए मैं सुनाओं सभी के नाम सहित कुम्बक के हे सुखधाम सुर्य भेद उज्जाई नाथ सीत कारी भी उसके साथ प्लाविनी अगला प्राणायाम सीखुं सभी आपके धाम शेक्षा प्राणायाम की मिले आप से नाथ इस विद्या का दान दे करिये मुझे सनाथ कहा नाथ हे साथ प्यारे भग्यवान हो तुम बहु बारे जिसके चित्त में है जिग्यास प्राणायाम के प्रति जो खास प्राण जानों जीवन आधार प्राण विद्या ज्यान का सार जिसने प्राण विद्या ना जानी मैं जानूं वह जन अज्यानी वेद वेदांग भी कथ पाएं प्राण शेक्ति के गुण बहु गाएं प्राण निकलें जान चली जाएं प्राण लोटें जान चली आएं कथन यही वेदों में आया योग शास्त्र भी यह कथ पाया होएं सशक्त जिमिजन के प्राण कथन करें अब वही विज्यान प्रातह आकर सीखना प्राणों का विज्यान प्राण विद्या जिसे कहें होएं सशक्त प्राण इतना कहकर उठ दिये स्वामी दीन दयाल साधू भी तभी चल दिया डूबा अपने खयाल श्री प्रभुराम लाल जिकी जैशरणम श्री सद्गुरु देव जिकी जैशरणम